तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime tak की कहानी के इस एपिसोड में। आज सैटरडे, शनिवार का दिन, कहानी रिकॉर्डेड होती है लेकिन कहानी होती ज़रूर है। आज की कहानी शायद लिस्ट में नहीं थी, लेकिन पिछले दो दिनों में कुछ ऐसा हुआ, हालांकि वो बयान वापस भी लिया गया, जिसकी वजह से काफ़ी सोशल मीडिया में और हर जगह ये चीज़ आई। शिवसेना के जो स्पोक्स पर्सन हैं और नेता हैं, बड़े सीनियर लीडर हैं, लिखते भी हैं, अच्छा एडिटर भी हैं सामना के, संजय राउत एक जर्नलिस्ट भी हैं वो। तो उन्होंने अचानक दो दिन पहले एक बयान दिया था कि indira gandhi जो हैं वो अक्सर KARIM LALA से मिला करती थी। अब इसके बाद इस बयान को लेकर अलग अलग रिएक्शन आने शुरू हुए। हालांकि बाद में संजय राउत ने कहा कि उनका मकसद या मतलब क्या था बोलने का, लेकिन उसको ये लेके अब भवें तनी कि एक डॉन एक PRIME MINISTER से क्यों मिले या एक PRIME MINISTER एक डॉन से क्यों मिले। तो इसको लेके सारी चीज़ें हुई, हम लोगों ने भी फिर पड़ताल की, तफ्तीश की, तो जो सारी चीज़ें सामने आई, KARIM LALA की पूरी कहानी सुनाऊं उससे पहले ये इन दोनों की मुलाकात की सच्चाई आपके सामने रखता हूं। KARIM LALA मुंबई में एक जाना पहचाना नाम था। 1940 से लेकर 1980 तक एक तरह से एक तरफा राज था। ये भी कहें कि अगर अंडरवर्ल्ड या डॉन शब्द कहीं से शुरू हुआ तो शायद KARIM LALA की देन है। गैंग वॉर अगर बात करें तो वो KARIM LALA के ही दौर में शुरू हुआ, जब डी कंपनी नई नई थी, दाऊद इब्राहिम, और इन दोनों के बीच में जो कुछ हुआ तो उसने एक तरीके से गैंग वॉर की शुरुआत की। तो अंडरवर्ल्ड या फिर डॉन या गैंग वॉर, स्मगलिंग, तस्करी, ये सारी चीज़ें कहते हैं कि KARIM LALA की देन है। देश का पहला डॉन कई लोग कहते हैं कि कौन है, हाजी मस्तान या KARIM LALA, लेकिन मुझे लगता है कि इस शक और सवाल को खुद हाजी मस्तान ने दूर कर दिया ये कहकर कि जो सबसे बड़ा डॉन इस देश का या पहला था वो KARIM LALA, ये खुद हाजी मस्तान ने कहा है। तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा कि देश का पहला डॉन KARIM LALA। अब वो KARIM LALA एक प्रधानमंत्री से मिलता है, ये प्रधानमंत्री उनसे मिलती हैं, ये क्या सच्चाई है। एक बार indira gandhi KARIM LALA से मिली थी और दूसरा कोई और मिसाल नहीं मिलता कि जब indira gandhi या KARIM LALA की मुलाकात हुई होगी। जो एक बार ये मुलाकात हुई थी वो 1973 में हुई थी, 1973 में। और इस मुलाकात के पीछे की जो कहानी थी वो ये थी कि 1973 में पद्म भूषण और ये सारे पुरस्कार दिए जाने थे जो सरकारी अवार्ड होते हैं, पद्म भूषण, पद्म विभूषण।
तो उस साल 1973 में पद्म भूषण के लिए एक कलाकार हैं, उन्होंने बड़ी सारी फ़िल्मों में काम किया, बड़े अच्छे कलाकार भी मतलब, और स्टेज पे भी उन्होंने काम किया, राइटर भी अच्छे, लेखक, इसके अलावा वो कवि भी थे, एक्टर भी थे, अदाकार थे। हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, इन्होंने कई फ़िल्मों में काम किया। तो 1973 में सिनेमा में योगदान के लिए हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय को पद्म भूषण पुरस्कार देने का फैसला लिया गया। खबर मुंबई पहुंची। हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय अवार्ड लेने के लिए दिल्ली आने को तैयार हुए। बुजुर्ग थे लेकिन वो दिल्ली आए। तो जब ये खबर पद्म भूषण की मुंबई में पहुंची तो ये खबर उस वक्त KARIM LALA तक भी पहुंची। KARIM LALA 1973 में अपने उरूज पर थे और वो ऐसा एक मतलब एक डॉन था कि मुंबई में तूती बोलती थी। तो KARIM LALA को जब हरिंद्रनाथ के बारे में पता चला कि हरिंद्रनाथ दिल्ली जा रहे हैं, तो KARIM LALA ने हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय से जाकर मुलाकात की और कहा कि वो राष्ट्रपति भवन देखना चाहता है, अभी तक उसने कभी देखा नहीं है कि अंदर से कैसा है, क्या है। तो ये बेहतर मौका है, सबसे अच्छा मौका है, चूँकि आपको अवार्ड मिल रहा है और राष्ट्रपति भवन में ही मिलेगा, तो मुझे राष्ट्रपति भवन देखने का भी जो मेरी तमन्ना है पूरी हो जाएगी। तो मैं आपके साथ दिल्ली राष्ट्रपति भवन चलना चाहता हूँ इस अवार्ड समारोह में। हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, अब जाहिर सी बात है कि एक डॉन कह रहा है, ये भी मन में है कि एक डॉन को लेके साथ जाना पता नहीं क्या होगा, लेकिन KARIM LALA को इनकार भी नहीं कर सकते, क्या पता KARIM LALA बुरा मान जाए। तो हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय तैयार हो गए इस बात के लिए। इसके बाद KARIM LALA हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय के साथ दिल्ली पहुंचता है और दिल्ली में तय वक्त पर जिस दिन ये पुरस्कार समारोह था, KARIM LALA उनके साथ राष्ट्रपति भवन पहुंचता है। वहाँ के अशोका हॉल है जो शायद वहाँ पे ये पुरस्कार समारोह था। पद्म भूषण और इस तरह के जो राष्ट्रीय पुरस्कार होते हैं, इसमें आमतौर पर ये पुरस्कार राष्ट्रपति देते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री की भी मौजूदगी होती है और बाकायदा बहुत सारे मंत्री भी होते हैं। <coughs> तो KARIM LALA अब राष्ट्रपति भवन पहुंच चुके थे। <coughs> राष्ट्रपति भवन में तमाम नेता, मंत्री और उस वक्त प्रधानमंत्री थी indira gandhi, वो भी मौजूद थी। पुरस्कार समारोह हुआ, हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय जी को पद्म भूषण मिला सिनेमा में उनके योगदान के लिए। समारोह खत्म हुआ। चूँकि बहुत सारे डिग्निटरीज, बड़े-बड़ी शख्सियत, हस्तियां वहां पहुंची हुई थी, तो पुरस्कार समारोह खत्म होने के बाद सब एक दूसरे से मिलने लगे। इसी दौरान indira gandhi हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय के पास पहुंची, उनसे मुलाकात करने लगी। KARIM LALA साथ में थे और उसी वक्त एक तस्वीर खींची <clears throat> जिसमें हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, KARIM LALA और indira gandhi।
KARIM LALA की ख्वाहिश थी indira gandhi के साथ एक फ़ोटो और खिंचवाने की। फिर उन्होंने जो भी कैमरामैन फोटोग्राफर, तो indira gandhi के साथ उसी वक्त फ़ोटो और खिंचाई। और अपना जो इंट्रोडक्शन दिया था तब KARIM LALA ने, वो ये कहा था कि मैं मुंबई से हूँ और आ, पठान हूँ और पठान कौम के लिए काम करता हूँ। तो एक तरह से ये था कि पठानों के लिए कुछ काम करने वाला और उनका नेता टाइप। तो ये मुलाकात इतनी देर की हुई, कुछ मिनट की, तस्वीरें खींची। <coughs> उसके बाद indira gandhi वहाँ से निकल जाती हैं, KARIM LALA वहाँ से निकल जाते हैं, उसके बाद ये वापस मुंबई आ जाते हैं। ये एक मुलाकात थी 1973 में, जो एक डॉन की एक प्रधानमंत्री से राष्ट्रपति भवन के अंदर हुई थी। इसके बाद KARIM LALA, indira gandhi उस ज़माने में कई बार मुंबई गई, लेकिन कोई ऐसा पुख्ता सबूत नहीं है जो ये बताता हो कि indira gandhi ख़ास तौर पर KARIM LALA से कभी मिलने मुंबई गई हों। बातें तमाम है, लेकिन सबूत कोई सामने नहीं आया। राष्ट्रपति भवन की मुलाकात का सबूत है क्योंकि तस्वीर है। तो ये एक मुलाकात थी जिसके ऊपर फिर बाद में खैर संजय राउत ने अपना बयान में कहा भी कि उनका मकसद और मतलब कुछ और था। तो ये तो रही एक डॉन की एक प्रधानमंत्री से मुलाकात की बात। अब सवाल यह कि आखिर KARIM LALA, KARIM LALA बना क्या, ये था क्या, कहाँ से आया, कैसे मुंबई पर राज किया, कैसे पहला डॉन बना। और एक वक्त तो ऐसा भी आया था कि जब KARIM LALA ने अपने हाथ से दाऊद इब्राहिम की पिटाई भी की, वो भी सड़क पर। तो ये सारी कहानी की शुरुआत होती है करीब 1925 और 30 के बीच। KARIM LALA असल में हिंदुस्तानी नहीं था, वो अफगानी नागरिक था। अफगान में पैदा हुआ। अफगान में एक जगह है कुनार, तो कुनार में कुछ लोग कहते हैं कि कुनार के एक शाही परिवार से इसका ताल्लुक था और अच्छा खासा बिजनेसमैन था। क्योंकि शाही जो विरासत थी वो ख़त्म हो गई, लेकिन रिश्ता शाही परिवार से था। बाद में इस परिवार ने बिजनेस का रुख किया, बिजनेस करने लगा। उस वक्त हिंदुस्तान आज़ाद नहीं हुआ था, हम अंग्रेज़ों के ग़ुलाम थे। और तभी KARIM LALA, जबकि उस वक्त उसका नाम भी KARIM LALA नहीं था, उसका नाम था अब्दुल करीम शेर खान, अफगानिस्तान में जब ये था। करीब 21 साल की उम्र में अब्दुल करीम शेर खान अफगानिस्तान से पेशावर पहुंचा। और पेशावर भी उस वक्त चूँकि हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा हुआ नहीं था तो एक ही था। और पेशावर के रास्ते वो मुंबई पहुंचा, जब वो बॉम्बे हुआ करता था या बम्बई। बम्बई आने के बाद सबसे पहला ठिकाना था KARIM LALA का ग्रैंड ट्रंक रोड। यहाँ पे उसने एक किराए का अपना घर लिया और उसके बाद वहीं धीरे धीरे करके इसने अपना एक बिजनेस चलाना शुरू किया, लेकिन असली बिजनेस था इसका जुए का अड्डा। जुए का अड्डा चलाने लगा। जुए का अड्डा चलाते चलाते थोड़े पैसे आए और उस वक्त तक मुंबई में कोई गैंग, कोई डॉन, ये सारी चीज़ें, ये नाम ही नहीं था कि छोटे मोटे गुंडागर्दी बदमाशी हर जगह होती है, लेकिन ऑर्गेनाइज्ड क्राइम या फिर डॉन, अंडरवर्ल्ड, ये सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं था, ये शब्द भी लोग नहीं जानते थे। तो KARIM LALA ने आके जुए के अड्डे से अपना धंधा शुरू किया। धीरे धीरे उसके पास पैसे आए, पैसे आने के बाद उसने लोगों को अब ब्याज पे पैसे देने शुरू किए और जब ब्याज पे पैसे देने शुरू किए तब पहली बार अब्दुल करीम शेर खान का नाम KARIM LALA पड़ा, क्योंकि लाला जी पैसे देते हैं। तो जुए के अड्डे से शुरुआत ही, उसके बाद इसने ब्याज पे पैसा देना शुरू किया। पैसा देते देते फिर इसने शराब के अड्डे खोलने शुरू किए और ये सारी चीज़ें चलती रही। इस दौरान में पुलिस को भी पता चला कि भाई जुए का अड्डा, शराब, ये सब अवैध कारोबार। KARIM LALA की एक खासियत थी, वो ये कि दुश्मन को भी दोस्त बना लो। तो इसी तरीके से उसने पुलिस वालों को भी अपना दोस्त बनाया, मतलब एक तरह से ये कहें कि उसको हिस्सा देना शुरू किया। और उस वक्त फिर इन चीज़ों के साथ साथ वो रेड लाइट एरिया में भी घुसा, उसने लड़कियों के, औरतों के भी धंधे करने शुरू किए। ये भी है कि वो यहाँ से गल्फ, सऊदी अरब और इन जगहों पे भी लड़कियों को बेचता था। तो ये सारे बुरे धंधे धीरे धीरे उसने शुरू किया और इसी दौरान में करीब 40 का दौर आ गया। अभी देश आज़ाद नहीं हुआ था 1940। तो उस वक्त हीरे, जवाहरात और सोने, इनकी तस्करी शुरू हुई। छोटे मोटे पैमाने पे होता था, लेकिन उस वक्त जब KARIM LALA का इस तरफ ध्यान गया तो उसने कहा कि क्यों ना अब ये स्मगलिंग करते हैं, तस्करी का काम। तो उसने सोने और हीरे की तस्करी का काम करना शुरू कर दिया। इससे उसे बहुत सारे पैसे मिलने शुरू हो गए और इन पैसों के साथ उसका कद बढ़ता गया। अब वो लोगों के मारपीट, हफ्ता वसूली, KARIM LALA एक तरह से धीरे धीरे एक गुंडा बन चुका था। जुए का अड्डा, शराब खाना, लड़कियों का धंधा, उसके बाद गोल्ड और डायमंड की तस्करी, उस वक्त इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें नई नई आनी शुरू हुई, उसकी तस्करी। तो ये करते करते उसने अपना एक गैंग खड़ा कर लिया और उस गैंग का नाम रखा पठानी गैंग, क्योंकि ये खुद पठान था। पठानी गैंग मतलब लाला का गैंग। पठानी सूट पहना करता था हमेशा KARIM LALA जब अफगानिस्तान से बम्बई आया था। लेकिन धीरे धीरे जब उसका कद बढ़ा, पैसे आए, तो उसके बाद उसने पठानी सूट छोड़कर आ, सूट पहनना शुरू कर दिया। चालीस के वक्त आते आते KARIM LALA अब लगभग बम्बई का एक बहुत बड़ा नाम बन चुका था और कोई रुकावट नहीं था बीच में। इसी दौरान एक दूसरा फिर बॉम्बे में खड़ा होता है, जो तस्करी जब ये गोल्ड और इसकी शुरू हुई तो वो था हाजी मस्तान। हाजी मस्तान ने भी स्मगलिंग करनी शुरू की, लेकिन हाजी मस्तान को पता था कि ये KARIM LALA गैंग ही पूरा इसको ऑपरेट करता है, तो KARIM LALA गैंग की मर्जी के बिना करना मुश्किल था। हाजी मस्तान और KARIM LALA दोनों के मिजाज एक जैसे थे कि दुश्मनी करके नहीं करेंगे, दोस्ती कर लो। तो फिर KARIM LALA और हाजी मस्तान में दोस्ती हुई और समझौता हुआ। समझौता ये हुआ कि ठीक है, समुद्री इलाका जहाँ से डॉक से माल उतरता है वो तुम्हारा, बाकी का इलाका हमारा, और पठानी गैंग उस माल को उतारने में मदद कर देंगे, उसके बदले में जो भी कमीशन हिस्सा होगा वो मिलेगा। तो एक दोनों में समझौता हुआ और दोनों गैंग बड़े प्यार से अपना धंधा चलाने लगे। धीरे धीरे KARIM LALA और हाजी मस्तान में दोस्ती भी हो गई। सब कुछ सही चल रहा था। मुंबई के लगभग दो हिस्से हो चुके थे डॉन के अपने हिसाब से, जिसपे एक तरफ हाजी मस्तान काम कर रहा था, एक तरफ KARIM LALA। इसी दौरान में एक तीसरे शख्स की एंट्री होती है, उसका नाम था वरदराजन। अब वरदराजन जब आता है तो उसे पता था कि उसे धंधा करना है, स्मगलिंग करनी है, शराब का भी उसका कारोबार है, लेकिन वो अपने बलबूते पे करेगा तो इन दोनों से पंगा लेगा, KARIM LALA और हाजी मस्तान से, और इनमें से किसी एक के साथ जाता है तो दूसरा बुरा मान जाएगा। तो वरदराजन का भी मिजाज वही था उस वक्त, खून खराबा नहीं, दोस्ती कर लो, समझौता कर लो। फिर उसने KARIM LALA और हाजी मस्तान से दोस्ती और समझौता किया। तो अब तीन हिस्से हो गए बम्बई के, एक KARIM LALA, एक हाजी मस्तान, एक वरदराजन, और तीनों अपना धंधा चलाने लगे बिना खून खराबे के। इसी दौरान KARIM LALA के पैर में कुछ प्रॉब्लम आ गई, चलने में तकलीफ होने लगी। KARIM LALA ने अपना हुलिया, जो कपड़े चेंज किए, पठानी सूट से वो सफारी पे आया, सफ़ेद एकदम। अब उसके बाद उसने एक छड़ी लेके चलना शुरू कर दिया, लाठी टाइप छड़ी। तो धीरे धीरे छड़ी एक तरह से KARIM LALA का स्टाइल बन गया, एक सिंबल हो गया। वो काले रंग की छड़ी KARIM LALA की अब पहचान हो गई। और KARIM LALA का जो कद था वो सात फुट लंबा था, तो उसकी अपनी पर्सनैलिटी, शख्सियत ये था कि भीड़ में खड़ा होता था तो सबसे अलग दिखता था, लंबा चौड़ा पठान। उसके बाद अब छड़ी के साथ चलना, धीरे धीरे उस छड़ी की भी कहानी बन गई। KARIM LALA ने क्या किया कि जब अब चालीस के बाद हाजी मस्तान भी साथ, वरदराजन भी साथ, और खूब पैसे, पुलिस के साथ भी दोस्ती, फिर एक दौर ऐसा आया कि KARIM LALA की इतनी तूती बोलने लगी फिल्म इंडस्ट्री में भी कि हर शाम KARIM LALA अपने घर में एक दरबार लगाने लगा, और उस दरबार में तमाम लोग आते अपनी समस्या लेकर, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, आम लोग हों, पुलिस हो, यहाँ तक कि कहते हैं कि जज भी कई बार वहाँ पहुँच जाते थे।
कोई झगड़ा, बाकी चीज़ें सुलटाने के लिए, और वो KARIM LALA वहाँ फैसला सुनाता था। कई बार ऐसा हुआ कि जो भी KARIM LALA ने फैसला सुनाया वो सरकारी ओहदे पे बैठे हुए लोगों तक ने माना। इसके बाद बाकी धंधे जो सारे चीज़ें होती थी वो चलता रहता था, किसी का घर खाली करवाना, कब्जा छुड़वाना है। तो एक दौर ऐसा आया कि KARIM LALA खुद नहीं जाता था, वो अपने घर में ही बैठा होता था। और मान लीजिए किसी के घर को खाली करवाना है और उस घर में जो है वो खाली नहीं कर रहा है, तो KARIM LALA के जो गुर्गे थे वो ले जाकर KARIM LALA की काली बहुत सारी छड़ी बनाई गई, सेम जो KARIM LALA लेकर चलता था, और उसकी कुछ और छड़ियाँ वैसे ही बनाई गई हूबहू। वो छड़ी ले जाके उस घर में रख देते थे, उस घर के दरवाजे पे। उस घर के दरवाजे पे उस छड़ी रखने का मतलब ये था कि KARIM LALA ने ये छड़ी भेजी है, मतलब ये छड़ी नहीं खुद KARIM LALA है, तुम ये घर खाली कर दो वरना अंजाम समझ लो। कहते हैं कि वो छड़ी जिस घर में रख या जिस दुकान पे या जिस जगह पे रख देते थे वो अपने आप खाली हो जाता था कुछ घंटे के अंदर ही। तो ये खौफ था KARIM LALA का। ये सारी चीज़ें चल रही थी, धंधा सब कुछ सही चल रहा था। फिल्म इंडस्ट्री में भी KARIM LALA का बड़ा एक कहते हैं क्रेज़ था, बड़े-बड़े स्टार के साथ उठना बैठना। फिल्म इंडस्ट्री के भी झगड़े सुलटाने का काम KARIM LALA के पास पहुंचने लगा था। कई ऐसे स्टार हैं जिनके पैसे डूब गए थे, KARIM LALA ने फिर जिन लोगों ने लिया था उनसे पैसे लौटाए। तो ये सारी चीज़ें चलती रही और सब ठीक चल रहा था 1980 तक। 40 से लेकर 80, 40 साल तक बॉम्बे पे KARIM LALA ने एक छत्र राज किया और कहते हैं कि उससे बड़ा कोई डॉन हुआ ही नहीं। लेकिन 80 के बाद अचानक अब कुछ नए गैंग उभरने लगे। उनमें से सबसे बड़ा था दो नाम, एक शब्बीर कास्कर और एक दाऊद इब्राहिम कास्कर। दोनों भाई थे और ये दोनों भी स्मगलिंग की इस फील्ड में उतरे। लेकिन शब्बीर और दाऊद को पता था कि जिस पेशे में उतरे हैं वहाँ ऑलरेडी तीन लोग हैं, वरदराजन, हाजी मस्तान और KARIM LALA। लेकिन वरदराजन धीरे धीरे अपना समेट चुका था धंधा। हाजी मस्तान अस्सी आते आते अपना रुख बदलकर वो राजनीति की तरफ घूम गए और पॉलिटिक्स और एक समाज सेवा के तौर पे काम करना शुरू किया। लेकिन KARIM LALA और उसका पठानी गैंग अब भी एक्टिव था। तो दाऊद को पता था कि मुंबई में पैर जमाना है, बॉम्बे पे राज करना है, तो KARIM LALA से पंगा लेना पड़ेगा। और दाऊद इब्राहिम ये चाहता था हमेशा कि वो कुछ ऐसा ऐसा करे कि लोग दाऊद इब्राहिम का नाम जाने, सुने, पहचाने, ये नाम हर जगह गूंजे। लेकिन KARIM LALA को इस बात का एहसास था कि अगर वो पलटवार या कुछ करते हैं तो वो कुछ करे तो फिर दाऊद का ही नाम होगा। तो इसलिए कई बार खाली अपने लड़कों से और इससे, अ, निपटाने की कोशिश की। लेकिन इक्यासी से पचासी के बीच में इन दोनों गैंग के बीच में खूब झगड़ा हुआ और कई लोग मारे गए।
उन्नीस सौ पचासी के आसपास की ही बात है जब ये झगड़ा चल रहा था इन दोनों के बीच में और गैंग वॉर शुरू हो गया था, लेकिन उस वक्त तक ये पता नहीं था कि यही गैंग वॉर है और इसी को गैंग वॉर कहते हैं। लेकिन तभी दाऊद के भाई शब्बीर कास्कर की जब बात बहुत बढ़ी तो KARIM LALA गैंग ने, उसके जो पठानी गैंग है, दिन दहाड़े शब्बीर कास्कर का कत्ल कर दिया, दाऊद के भाई का। इस मर्डर से दाऊद बौखला गया और ये बहुत बड़ा झटका था कास्कर गैंग के लिए, दाऊद गैंग के लिए। तब तक ये डी कंपनी नाम भी नहीं था। अब दाऊद जो है वो KARIM LALA से बदला लेने के लिए बेताब हो गया कि किसी तरीके से बदला लिया जाए, लेकिन उसे मौका नहीं मिल रहा था। इस दौरान में दोनों तरफ से खूब खूनी लड़ाई हुई और कई बार ये चीज़ें कई लोगों की जान लेकर गई। और तब मुंबई पुलिस ने पहली बार कहा कि एक्चुअली ये जो है ये गैंग वॉर है दो गैंग के बीच। तो गैंग वॉर शब्द असल में जो शुरू हुआ वो दाऊद इब्राहिम और KARIM LALA, इन दोनों के बीच में जो झगड़ा होता था उसकी वजह से हुआ। दाऊद इब्राहिम इधर लगातार अपने भाई का बदला लेने के लिए बेताब था। करीब पाँच साल बीत गए, पाँच साल में मौका नहीं, नहीं मिला, लेकिन पाँच साल के बाद आखिरकार उसको मौका मिलता है। इक्यासी में KARIM LALA के पठानी गैंग ने दाऊद के भाई शब्बीर का कत्ल किया था। उसके पाँच साल बाद उन्नीस सौ छियासी में दाऊद इब्राहिम ने एक दिन मौका पाते ही KARIM LALA के जो भाई रहीम खान, उसका कत्ल कर दिया छियासी में। इसके बाद लगा कि अब बहुत कुछ हो जाएगा क्योंकि KARIM LALA बख्शेगा नहीं, लेकिन KARIM LALA की तब तक उम्र भी बढ़ती जा रही थी और पठानी गैंग और दाऊद गैंग के बीच में झगड़े में लगातार पठान गैंग जो है वो कमज़ोर होता जा रहा था और इसकी वजह से ये था कि अब शायद KARIM LALA उतना ताकतवर नहीं रहा। दूसरा जो बहुत सारे उसूल थे KARIM LALA हाजी मस्तान वरदराजन के टाइम में अंडरवर्ल्ड के उस वक्त, कि किसी के परिवार को नहीं छूना, औरतों महिलाओं पे हाथ नहीं उठाना, ये सारे जो शर्तें थीं, ये सारे उसूल थे, वो दाऊद इब्राहिम के आने के बाद सब टूट गए। पठान गैंग और दाऊद गैंग के बीच झगड़े में दाऊद गैंग ने इन चीज़ों का कभी भी पालन नहीं किया और परिवार पे भी बात आई। फिर धीरे धीरे पठान गैंग कमज़ोर हो गया, उम्र इधर बढ़ती जा रही थी। पचासी में KARIM LALA करीब अस्सी पार कर चुका था। <clears throat> फिर धीरे धीरे KARIM LALA ने भी अपना पूरा धंधा समेट लिया। उसे लगा कि अब खून खराबा बहुत सारी चीज़ें हो गई और उम्र जो है वो बहुत हो गई, भाई की जान चली गई।
तो एक तरह से उसने दाऊद के लिए रास्ता क्लियर कर दिया। फिर दाऊद इब्राहिम छियासी के बाद अचानक मुंबई पे उसका राज होता है। ऑलरेडी हाजी मस्तान राजनीति की तरफ रुख कर चुका था, वरदराजन था नहीं। KARIM LALA ने अपने गैंग के कमज़ोर होने के बाद किनारा कशी कर लिया और एक आम जिंदगी बिताने लगा। इसके बाद 19 फरवरी 2002 को करीब 90 साल की उम्र में KARIM LALA की मुंबई में ही मौत हो जाती है। उसकी मौत के बाद अब दाऊद के लिए कोई भी अड़चन नहीं बची थी और इसके बाद KARIM LALA की इधर मौत, छियासी के बाद वैसे ही KARIM LALA कमज़ोर था और फिर उसके बाद मौत, और इस मौत के बाद दाऊद का पूरा रास्ता साफ हो जाता है। अब असल में मुंबई पर या बॉम्बे पर दाऊद का राज था और दाऊद ने यहाँ से फिर अंडरवर्ल्ड डॉन, अंडरवर्ल्ड की दुनिया, गैंग वॉर, इसको एक दूसरी जगह ले गया। उसके बाद दाऊद का क्या-क्या हुआ किसी और दिन आपको पूरी दाऊद की जो कहानी है, दाऊद के शुरू से लेकर दाऊद के दुबई जाने, पाकिस्तान जाने और हिंदुस्तानी कानून को जो आज भी तलाश है उसकी, वो किसी और एपिसोड में आपको सुनाऊंगा। आज की कहानी KARIM LALA की थी, जिसको मैं अगर कहूँ कि हाजी मस्तान की ज़ुबान से कि देश का शायद पहला डॉन अगर किसी को कहा जाए तो वो KARIM LALA था। तो ये थी KARIM LALA की पूरी कहानी। KARIM LALA का परिवार आज भी मुंबई में है और KARIM LALA indira gandhi की मुलाकात की कहानी भी आपको बता दी। दूसरा कोई प्रूफ नहीं है राष्ट्रपति भवन के अलावा। अब आपसे मुलाकात होगी सोमवार को रात 9 बजे CRIME TAK के इस एपिसोड में किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। आप लोगों का संडे अच्छा गुजरे, छुट्टियां अच्छे से मने। Thank you very much.